बड़ी कबर फरूखबाद से है जोहां संदिक्द परस्तितियों में फांसी के फंदे पर लटकी मिली चार माह की गर्वती महला, महला की बेहनों की रोने की आवाज सुनकर मौके पर पहुंची बुआ एवा मन्ने परिजनु ने महला को फांसी के फंदे से नीचे उतारा फांसी गोविन से शादी हुई थी, पती से विवाद होने के बाद सीमा गिहार तीन महीने से मायके में रह रही थी, पंद्रा दन पहले पती भी मायके आ गया था, बीती रात अचानक घर पर मौजूद सीमा की छोटी बहन की छीक पुकार सुनकर परिजन पहुंचे तब त पता लोहिया से रात में ही भेज दी गई पुलिस को सूचना, पीरता की हालत गंभीर होने पर डॉक्टर ने महला को ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखने के निरदेश दिये हैं, मामला थाना महु दर्वाजा शेत्र के महला रकाब गंश खुरत का है क्या गटना हुई है इसने पता नहीं पर इसने लटकी मिली इसको मेरी माँ अच्छा पता चला माँ को छोटी बैने की रोते हुई मेरे घर पर इनके माय के मौर कोई नहीं है ममी बगये रहा है जब आप लोग पुंचिल आपको पहुंच के पती अनकी बात की क्या बता रहें किसमें लगाई अभीा रहे वह अन्य पती का नाम लेने गोगट्गोबिन और ये गड़बती है किसमें जो शेति पती करते रहते रहते हैं पता चलत हो कि मोल ने तो आप लोगी ने लोहिया लाइर अबुलेंस है हाला तिनकी कैसी है पता नहीं से नॉर्मल है अब तुम अक्सिजन लगी है जिसे आप अक्सिजन पहाएं